एयरटेल पिछले कुछ महीनों से काफ़ी सारे कस्टमर के सिम को बंद कर रहा है और ये चीज़ आज भी चलते आ रहा है और इसके ऊपर में कोई बात नहीं कर रहा है। यहाँ तक कि एयरटेल का कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, ना ही कोई न्यूज़ मीडिया इस चीज़ को कवर की है कि आखिर में हर कोई का एयरटेल का सिम बंद क्यों हो रहा है। और ये कोई ऐसा वैसा सिम बंद नहीं हो रहा है, ये अचानक सिम बंद हो रहा है बिना कस्टमर को बताए। यहाँ तक कि आपके नंबर पर सब कुछ अच्छा चल रहा है, आपके नंबर पर कॉल्स भी आ रहे हैं, कॉल भी जा रहे हैं, आप कल के डेट में इंटरनेट भी यूज़ किए हो, यहाँ तक कि आपके नंबर पर अनलिमिटेड प्लान रिचार्ज भी है एक महीने, दो महीने, तीन महीने का, लेकिन उसके बाद भी अचानक आपका एयरटेल का नंबर बंद हो जाता है। अगर आप Twitter देखोगे तो Twitter भरा पड़ा है, हर कोई यही बात कर रहा है कि जब मैं सुबह देखा तो मेरे एयरटेल में कोई भी नेटवर्क सिग्नल नहीं आ रहे थे और मेरा सिम बंद हो चुका है। और जब वो नियरेस्ट एयरटेल स्टोर जा रहे हैं तो उनको पता चल रहा है कि जो मेरा सिम कार्ड है वो ख़राब हो चुका है, तो मुझे रिप्लेस कराना होगा, तो फिर मेरा सिम दोबारा से एक्टिवेट हो जाएगा। जबकि वो अपने फ़ोन में से एयरटेल का सिम को निकाले ही नहीं है, तो भाई साहब यहाँ पे सिम खराब होने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। तो आखिर में एयरटेल का सिम बंद क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या रीजन है, तो उसके लिए मैंने एयरटेल के सीनियर से बात किया है, तो मुझे पता चला है एक कॉमन चीज जिसकी वजह से हर कोई का एयरटेल का सिम बंद हो रहा है और ये सभी के साथ नहीं हो रहा है। सौ में से पाँच परसेंट लेकर के चलो, मतलब कि पाँच परसेंट ऐसे लोग हैं जिनके साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है और रीजन एक ही है, डॉक्यूमेंट मिसमैच। लेकिन एक कॉमन चीज होता है जो कि एयरटेल, jio और वी के अंदर भी सिम बंद हो जाता है, वो यही है कि 90 डेज तक अगर आप कोई भी रिचार्ज नहीं करते हो तो आपका नंबर परमानेंटली सस्पेंड हो जाएगा, फिर वो नंबर आप दोबारा से नहीं ले सकते हो, यानी कि डुप्लीकेट सिम आपको वो नहीं मिलेगा, क्योंकि वो नंबर मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। तो अगर कोई भी नया कनेक्शन ले रहा है तो वो नंबर उसको अलॉट कर दिया जाता है। तो अगर आपके साथ भी कोई ऐसा नंबर है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है और आपने उसमें कोई भी रिचार्ज नहीं किया है, तो तीन महीने के अंदर में आप उसे एक बार रिचार्ज कर लेना, नहीं तो आपका सिम परमानेंटली सस्पेंड हो जाएगा। और ऐसे कई सारे लोगों के साथ हुआ भी है और कई सारे लोगों के साथ नहीं हुआ है, लेकिन पॉलिसी यही है। लेकिन अब हम बात करते हैं कि आखिर में एयरटेल का सिम अचानक बंद क्यों हो रहा है, जबकि उसके नंबर पे अनलिमिटेड प्लान रिचार्ज भी है और सब कुछ अच्छा चल रहा है। तो वही कॉमन चीज है डॉक्यूमेंट मिसमैच। अब डॉक्यूमेंट मिसमैच होता क्या है मैं आपको क्लियर कर देता हूं। जब भी आप एयरटेल का सिम लेने जाते हो तो जो भी रिटेलर है वो आपसे दो चीज करवाते हैं, एक तो आपका लाइव फोटो कैप्चर करते हैं और दूसरी चीज की जो भी आपका डॉक्यूमेंट है उसका फोटो क्लिक करते हैं। और आज के डेट में तो हर कोई आधार कार्ड से ही सिम ले रहा है, तो जो भी आधार कार्ड से सिम ले रहा है तो हो सकता है कि आधार कार्ड में जो भी आपका नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, फादर्स नेम है, एड्रेस है, वो अच्छे से नहीं दिख रहे हो, ब्लर दिख रहे हो या फिर क्लियर विजिबल नहीं हो, तो उस केस में अगर रिटेलर फोटो क्लिक करके एयरटेल के पास सेंड कर देता है तो आपका सिम तो उसी समय चालू हो जाता है, लेकिन कुछ समय के बाद आपके सिम को ब्लॉक कर दिया जाएगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा डॉक्यूमेंट मिसमैच बता करके, ताकि आप दोबारा से केवाईसी कराओगे तो आपका फिर से वो सिम एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन उसका भी एक टाइम पीरियड दिया जाता है कि आपको सात दिन के अंदर या फिर दस दिन के अंदर में आपको केवाईसी कराना पड़ेगा। अगर आप केवाईसी नहीं कराओगे तो फिर आपका सिम परमानेंटली सस्पेंड कर दिया जाएगा। अब हो सकता है कि आपके आधार कार्ड में भी सब कुछ क्लियर दिख रहा है, बहुत ही अच्छा से विजिबल है, आपके फोटोज़ भी अच्छे से क्लिक हुए हैं, लेकिन जो रिटेलर है उसके द्वारा गलती किया गया है। अब उसके द्वारा क्या गलती किया गया है कि जो भी आधार कार्ड का वो फोटो क्लिक कर रहे हैं तो हो सकता है कि वो जो फोटो क्लिक किए हैं वो अच्छे से फोटो क्लिक ना किए हो, वो भी आप फोटो क्लिक कर रहे हो तो थोड़ा इधर उधर घसक गया हो, जिसके कारण वो अच्छे से क्लियरली नहीं दिख रहा हो या फिर ब्लर दिख रहा हो। जबकि आप कई बार फोटो क्लिक करते हो किसी का भी, तो हो सकता है कि अगर फोटो क्लिक किए, अगर उसमें किसी भी तरीके का मूवमेंट होता है तो वो फोटो क्लियरली नहीं दिखते, वो ब्लर दिखने लगते हैं। तो ऐसे हो सकता है कि जो भी आधार कार्ड का रिटेलर फोटो क्लिक कर रहा था तो वो फोटो क्लियरली ना दिख रहा हो, विजिबल दिख रहा है और वो एयरटेल के पास चला गया हो, तो उस केस में भी आपके सिम को डॉक्यूमेंट मिसमैच बता करके ब्लॉक कर दिया जाएगा। फिर आपको टाइम दिया जाएगा कि आप इतने दिन के अंदर आपने सिम को केवाईसी करा लीजिए और आपका सिम चालू हो जाएगा। तो यही कॉमन रीजन है जो कि मुझे एयरटेल की तरफ से पता चला है। और एक और बात कि आज के डेट में काफ़ी सारे फ्रॉड स्कैम हो रहे हैं, तो सिम स्वैप भी हो रहे हैं और ज़्यादातर टू जी कस्टमर को टारगेट किया जा रहा है, तो इसकी वजह से भी आपके सिम को बंद किया जा सकता है। अब आपके केस में क्या रीजन है वो मैं बिल्कुल भी नहीं जानता, इसके लिए आपको नियरेस्ट एयरटेल स्टोर से जा करके आपको रिप्लेस कराना ही पड़ेगा, तो आपका सिम चालू हो जाएगा। लेकिन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप रिप्लेस करा सकते हो, नहीं तो आपका सिम परमानेंटली सस्पेंड हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक सवाल उठता है कि आखिर इसमें गलती किसकी है, कस्टमर की या फिर एयरटेल की? तो मेरे हिसाब से इसमें कस्टमर की कोई भी गलती नहीं है, यहाँ पे एयरटेल की गलती है। अगर मान लो कि डॉक्यूमेंट मिसमैच हुआ तो आखिर में एयरटेल उस सिम को एक्टिवेट क्यों किया? उस समय एक्टिवेट नहीं करना चाहिए था, तो दोबारा से वो डॉक्यूमेंट को केवाईसी करा लेते और उसी समय उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता। अब क्योंकि ऐसे भी कस्टमर है जो कि इंडिया से बाहर है और दूसरे कंट्री में है और वहां पे उनका सिम कार्ड सस्पेंड हो चुका है, ब्लॉक हो चुका है, तो क्या वो सिम को दोबारा से केवाईसी कराने के लिए, रिप्लेस कराने के लिए वो इंडिया वापस आएंगे? मतलब इतनी सी छोटी बात के लिए वो इंडिया वापस आएंगे अपने सिम को रिप्लेस कराने के लिए? अब ये चीज़ मुझसे समझ से बाहर है। आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हो, आपकी क्या ओपिनियन है, नीचे कमेंट में जरूर मेंशन कीजिएगा। और इस वीडियो को जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि हर कोई को पता चलना चाहिए कि आखिर में एयरटेल का सिम सस्पेंड और बंद क्यों हो रहा है। तब तक मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep watching and stay tuned.